डॉक्टर कफील खान को इलाहाबाद हाईकोर्ट से बड़ी राहत, सीएए प्रदर्शन में भड़काऊ भाषण के आरोप में दर्ज FIR रद्द। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में नागरिकता संशोधन कानून सीएए के खिलाफ विरोध प्रदर्शन के दौरान कथित तौर पर भड़काऊ भाषण देने के आरोप में डॉक्टर कफील के खिलाफ 12 दिसंबर 2019 को मुकदमा दर्ज किया गया था, जिसे हाईकोर्ट ने रद्द कर दिया। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर के बीआरडी मेडिकल कॉलेज में ऑक्सीजन त्रासदी के बाद से निलंबित डॉक्टर कफील खान को आज इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बड़ी राहत दी है। हाईकोर्ट ने कफील खान के खिलाफ 2019 में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में नागरिकता संशोधन कानून और एनआरसी के खिलाफ प्रदर्शन के दौरान भड़काऊ भाषण देने के आरोप में दर्ज FIR को रद्द कर दिया है। इसके साथ ही कोर्ट ने उनके खिलाफ आपराधिक कार्रवाई पर भी रोक लगा दी है। इलाहाबाद हाईकोर्ट की जस्टिस गौतम चौधरी की एकल पीठ ने डॉक्टर कफील खान की याचिका पर सुनवाई करते हुए सरकार से अभियोजन चलाने की अनुमति लिए बगैर चार्जशीट पर सीजेएम अलीगढ़ द्वारा संज्ञान लेने की कार्यवाही को भी रद्द कर दिया है। जस्टिस गौतम चौधरी ने मामले में senior advocate Dilip Kumar, advocate Manish Kumar Singh और राज्य सरकार के अपर महाधिवक्ता मनीष गोयल की दलीलें सुनने के बाद यह आदेश दिया। बता दें कि डॉक्टर कफील खान के खिलाफ नागरिकता संशोधन कानून और एनआरसी के खिलाफ प्रदर्शन के दौरान अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में आयोजित एक सभा में कथित तौर पर भड़काऊ और देश विरोधी भाषण देने के आरोप में 12 दिसंबर 2019 को FIR दर्ज की गई थी। इस मामले में पुलिस ने आईपीसी की धारा एक सौ सत्तानवे के तहत लोक सेवक के विरुद्ध आपराधिक कार्यवाही के लिए जरूरी सरकार की अनुमति लिए बिना ही कोर्ट में चार्जशीट दाखिल कर दिया। सीजेएम ने भी चार्जशीट रिपोर्ट पर संज्ञान ले लिया, जिसकी वैधता को कफील खान ने हाईकोर्ट में चुनौती दी थी। गौरतलब है कि इसी केस के आधार पर योगी सरकार ने डॉक्टर कफील खान के खिलाफ एनएसए लगाया था, जिसके बाद कफील को एनएसए के मामले में गिरफ्तार कर लिया गया था, जिसमें उन्हें करीब छह महीने तक जेल में रहना पड़ा। बाद में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एनएसए की कार्रवाई को रद्द कर दिया था। जिस बयान के आधार पर डॉक्टर कफील पर एनएसए लगाया गया था, उसे कोर्ट ने भड़काऊ या फिर देश तोड़ने वाला बयान नहीं माना। कोर्ट ने कफील के खिलाफ एनएसए की कार्रवाई को रद्द करते हुए तत्काल रिहा करने का आदेश दिया था।